हेलो गाइज, वेलकम टू मैटो चैनल, मैरो नाम रभी है, आज की इस वीडियो में हम पाइजन में सेल्फ को डेटेल्ड में डिसक्सन करेंगे, पाइजन में अगर आपने अपजेक्ट उरेंटेड प्रोग्रामिंग लिखा हो तो आपको सेल्फ के बारे में पता होगा, इस इस इंस्तेंस को रिएट करता है सेल्फ की मद्स से, सेल्फ के HELP से हम उस बजखिक्ट जा इंस्तेंस के इतने एक्रिप्यूट से है, या उसके इतने मैजतस हैं उसको हम एपजिक्यूट या कॉल करते हैं, ठीक है? और इसमें एक method मैं बनाता हूँ def के बाद मालीजी मेरा method है say hello ठीक है और उसको हम हर method के अंदर इतने भी object के method होंगे या class के इतने भी instance methods होंगे उसके अंदर हम step को first parameter हमें सा पास करते हैं यह इसको पास करना जरूरी क्यों है इसको हम आगे समिश में आपको दिर दिर आएगा पहले हम आपको दिखाते हैं कि कैसे यह work करता है तो मालीजी मैं इसलिए हमने इसको हम इस अब्जेक्ट के help से हम यहां पर उबजेक्ट है इस अब इस अब्जेक्ट के इतने method से उसको हम करते हैं देखो अप्जेक्ट के आ रहा है हम हम किसी भी method को call करते हैं इसको हम इसको हम इसको हम अगर उन्टर्नली क्या पास हो रहा है है यहां पर उप्विक्ट हो रहा है मांज्टप टोट मेथट का नेम क्या है से हेलो कि तो जब हम आप जए हो उप्जेक्ट करते हैं तो क्लास का नाम जो और यौर वटत हो ऑसको पास करते हैं जो यह सब्सक्राइब यह देखो आपको सेवाट्पट ही मिलेगा कि मैं इसको कि अब्जेक्ट्ट मेथ अथे अब्जेक्ट और उस अब्जेक्ट को पाज्ट को पॉंट कर रहा है तो हर अंदर प्यामिटर आता है वो इंटर्णली अब्जेक्ट को हमने और मेंट पास किया है यहां प्यामिटर पास किया है तो आप यहां पे हमने एक पहले दे रखा है यह ओवी जे क्या है कि मालीजी मैं आपके कुछ एक और देदो नेम और यहां पे मालीजी मैं हेलो के बाद उसका नाम प्रिंट कर रहा हूं ठीक है प्लस नेम ठीक है तो पहला अबजेक्ट और दोसरा क्या है कुछ अधर है मिलटो नेम पास करेंगे आपके मालीजी रभी ठीक है अभी एसको रण करेंगे तो क्या आएगा घ्लो रभी तो पहला अबजेक्ट जो पहला होगा वह मैं यहां पर आपको पास ना करूं देखना अबहे क्या एगा आपको एरर्र मिलेगा ठीक है अभी मैं इसको रण करूंगा तो यहां पर देखो इरर्र मिलेगा ना हेलो वर्ड मिसिंग वन रिक्वाइड पोजिचनल अल्गुमेंट ठीक है पूजिशनल ऑर्गुमेंट को हमने पास नहीं किया है तिक है यहां पे यह तो आपको ध्यान देना है कि अगर से बाहर से आउग्मेंट पास कर रहे हैं इसलिए जो पाइंट होता है कि अगर आपको या इसे ही वर्क करता है कि इसी भी क्लास के अंदर जो फर्स्ट पैरामेटर होता है की जगा आप यहां पर आप कोई आपको इरर नहीं मिलेगा देखो यहां पर कोई इरर हमें नहीं मिल रहा है आप कुछ भी यहाँ पर देखा क्योंकि कोई डिफाइंट कीवर्ड है नहीं तो आपको समझ में आ गया कि हम कैसे यूज करते हैं ठीक है इसका नेम सेट कर दिया और एज को इनिसलाइज कर दिया और एज को इनिसलाइज कर दिया उसके वह ने गट वना लिया यहां पर तो आप जो हमारा जो आपको पॉइंट कर रहा है को उसके हल्प से हम जो हमारा अग्रा जो पॉइंट कर रहा है अब जैक है उसके बैरियेबल जो एक्रिब्यूट है उसको हम पॉल कर सकते हैं तो अब अब इसको आप क्लास से भी कॉल कर सकते हो तो हमारा जो इसे ही होता है इस नहीं करता हूं कोई अगमेंट पास नहीं करता हूं आप यहां पर कुछ नहीं करता हूं मस्ट है आप फस्ट पैरामेटर इस जूरी काल चल्ट मैंने यह इरप नहीं रहेगा आपको कुछ क्योंकि अभी आगर हमने क्या करता हूं अगर मैं इसका अब्जेक्ट बनाता हूं अगर मैं इसका एक औब्जेक्ट बनाता हूं इसका और आपको देखेगा कि इसके अंदर भी मेथड है है इसके अंदर भी देखो इसको मैं कुमें करता हूं इसके अंदर भी देखो इस अबजक्स के अंदर है अगर आप इसे कॉल करना चाहूं गया पर कोई यहां पर क्यों करना है और इसके अंदर एक और पास किया गया है तो पास यह पता है कि हमारा मेथड कॉल होता है और इसके अंदर यहां पर लिखाए कि यह जो मेथड एक और इसको पास किया गया है किसली हमें आपका पास कना पड़ेगा है अगर मैं आपको कोई इरर नहीं मिलेगा इसका चला जाए तो इंटर्नली सेल्फ का काम क्या होता है आपको करेंट आपको अबजेक्स को आपके इलूज करना है और यह जो अपने अप्जेक्स कर रहा है तो इतने भी अप्जेक्स हैं उसके मेथड से उसको आप इसायता से कॉल कर सकते हैं और यह नौर्मली जब बनाते हैं तो उसको हम आटोमेटिकली पास करना हो तो एक मेथड होता है इंटर्नली और अबजेक्स को अबजेक्स को आपको और दिखाता हूं अगर कि अगर मैं अगर है कि क्या है कि यह थे लो का मैं टाइप करता हूं देखने क्या आता है क्लास के अंदर इसने इंस्टेंश के निदर आते हैं अगर मैं क्लास के लोगा क्लास होगा अगर मैं से प्रिंट करता हूं किसके साथ क्योंकि आप देखें दोनों का प्रिंट करते हैं देखो जो दूसरा वाला है यहां पे क्या है है हम औपजेक्ट से मेठड को कॉल कर रहे है दूसरा क्या है और में जहां पे हम पास करें तो इंटरली जो काम करता है ऐसे काम करता है यह फूरा क्या फंक्सन है अब इसमें हम अब्जेक्स को अपने जो हमारा उब्जेक्स उसको ऐसे पैरामिटर पास कर रहें एक्स्प्लिसिटली तो यह क्या है इसके साथ आपको समझने आएगा तो आपको डिशन्स पाता चल गाए कि हम एंटर्नली फंक्सन हमारा कैसे वर्ट करता है किसी ऑब्जेक्स के अंदर अब कर सकते हैं इसको इस्ट्रेटिक में बना दीजिए अब क्या होगा इसे किसी से मतलब नहीं है इसको आप इसे कॉल कर सकते हैं सब्सक्राइब करते हैं अगर आप कोई दिक्तत हो आप कोई पोस्टन आ रहा हो जिमाक में आप कोई डाउट हो तो आप उसे कमेंट बोक में तो इसक्राइब में चैनल लाइक दा वीडियो थैंक्यू